Hello friends, welcome to my channel pro sound and technology. तो आज का वीडियो का जो टॉपिक है वो है soundcraft का GB2। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। अगर चैनल में नया है तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिए। इस चैनल में मैं professional audio related video upload करता हूँ, जैसे कि mixer, analogue mixer, digital mixer, amplifier, crossover, digital crossover, analogue crossover, ऐसे ही स्पीकर, इन सब के बारे में वीडियो अपलोड करता हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं आज का soundcraft का GB2 का ओवरव्यू। Soundcraft GB series का आपको तीन वेरिएंट देखने को मिलेगा मार्केट में। पहला GB2, उसके बाद है GB4 और उसके बाद है GB8। इन तीनों सीरीज़ में ही आपको 16, 24, 16 चैनल का वेरिएंट, 24 चैनल का वेरिएंट एंड 32, उसके बाद है 40 चैनल का वेरिएंट आपको देखने को मिलेगा। तो आज जिस mixer के बारे में हम लोग बात करेंगे वो है soundcraft GB2 का 24 चैनल का वेरिएंट। तो चलिए इसको और इसके बारे में डिटेल्स में जानते हैं। Soundcraft GB technology में इसका जो प्री एम सेक्शन है और इक्वलाइजिंग सेक्शन है, ये सारे सारे GB series में एक ही है। मतलब अगर GB2 का प्री एम समझते हैं या इको ई क्यू सेक्शन को समझते हैं तो GB2, GB4 और GB8 सारे में एक ही जैसे है, मतलब एक ही है। और इसका जो गेन क्वालिटी, गेन स्ट्रक्चर और gain pre amp design circuits सब कुछ सेम है। तो अगर इसको समझ जाते हैं ठीक से तो आपको कोई GB series में कोई दिक्कत नहीं होगा। लेकिन एक प्रॉब्लम है कि GB2, GB4 और GB8 में आपको इन दोनों मिक्स, चार तीनों mixer के तीनों mixer में ये जो है फीचर्स बहुत ज़्यादा कम देखने को मिलता है। तो फीचर्स के बारे में आगे बात करेंगे, लेकिन इनका जो चैनल है, चैनल EQ तक तीनों mixer का ही सेम है। और जो है इसका आउटपुट सेक्शन में ज़्यादातर अंतर होता है और इसका और एक अंतर होता है ग्रुप और स्टीरियो इनपुट में, और आउटपुट का तो है ही, इनपुट के लिए सिर्फ स्टीरियो ही ज़्यादा होता है। मतलब अगर आप GB2 देखेंगे ना तो GB2 में आपको स्टीरियो इनपुट मिलेगा 2 और ग्रुप मिलेगा 4। और अगर GB4 देखेंगे तो स्टीरियो इनपुट 2 मिलेगा, ग्रुप उसमें भी 4 मिलेगा, लेकिन उसमें मिक्स लेफ्ट राइट और सेंटर आउटपुट मिलेगा। और अगर ग्रुप सॉरी GB8 देखेंगे ना, उसमें आपको स्टीरियो इनपुट मिलेगा 4, ग्रुप मिलेगा 8 और उसका उसमें मिक्स लेफ्ट राइट और सेंटर भी मिलता है। और उसमें मैट्रिक्स भी है जी, जो कि GB2 में भी मैट्रिक्स है, लेकिन 2 मैट्रिक्स है, और आपको GB4 में 4 मैट्रिक्स एंड GB8 में भी 4 मैट्रिक्स आउटपुट देखने को मिलता है।
ये mixer 24 चैनल का वेरिएंट है और इसका अगर एक चैनल आप समझ जाते हैं, मोनो चैनल, कोई भी मोनो इनपुट चैनल अगर समझ जाते हैं आप, तो इन 24 चैनल में सारे सेम फीचर्स ही हैं। तो इसीलिए आज जो है पहले एक चैनल का बात करेंगे, कोई भी एक चैनल को हम डिस्कस करेंगे क्या क्या फीचर्स है, क्या स्पेसिफिकेशन है। उसके बाद जो है आप अगर एक चैनल को समझ जाते हैं आप ठीक से ना, तो सारे चैनल सेम है। और आज इस वीडियो में हम कवर करेंगे सिर्फ इनपुट फीचर्स के बारे में, जो जो स्पेसिफिकेशन है इनपुट का उसके बारे में भी सब डिस्कस करेंगे। और नेक्स्ट वीडियो जो होगा उसके ऊपर उस उसमें हम आउटपुट फीचर्स के बारे में भी डिस्कस करेंगे। तो अभी चलते हैं इसका जो मेन मेन पॉइंट है उसको पॉइंट आउट करते हैं, उसके बाद जो है डिस्कस करेंगे। तो इसका जो मेन पॉइंट है, इसमें आपको जी बी टू सीरीज़ में छः ऑक्स आउटपुट देखने को मिलता है, 4 ग्रुप्स और six into two matrix output. और इसके अंदर G B new G B thirty mic preamp technology के है और इसमें इसमें आपको 4 band G B thirty E Q देखने को मिलता है, पैरामीट्रिक ई क्यू देखने को मिलता है। और उसके साथ आपको इसमें जो है मेन पॉइंट अगर बताएं तो, तो इसमें आपको हर चैनल में XLR with T R S socket input, मतलब कॉम्बो सॉकेट इनपुट देखने को मिलता है। और इसमें आ, इसके अंदर इंडि power supply, inbuilt power supply है इसमें। और जो है इसमें हर चैनल के लिए 48 volt phase reverse and low cut off switch देखने को मिलता है। ये था इसका बेसिक की पॉइंट्स या बोल सकते हैं इस mixer का खासियत। तो, तो इसका स्पेसिफिकेशन जानते हैं। जैसे कि मैंने बताया था हर चैनल में आपको एक्सएलआर सॉकेट, एक्सएलआर और लाइन दोनों सॉकेट इनपुट, मतलब कॉटरेज या one by one by four या वन पिन भी बोल सकते हैं इनपुट, लाइन इनपुट के लिए दिया गया और माइक इनपुट के लिए एक्सएलआर दिया गया। और ये एक चैनल, हर चैनल में आपको डायरेक्ट आउटपुट देखने को मिलता है जो कि प्री पोस्ट के साथ आता है, फेडर के थ्रू या फेडर के पहले या फेडर के बाद। ये था डायरेक्ट आउटपुट का काम। और इसका भी हम ला, मतलब लाइव डेमो दिखाएंगे कैसे यूज़ करते हैं इसको। और इसके साथ आपको इंसर्ट सॉकेट मिलता है जो कि चैनल को सेंड रिटर्न करने के लिए काम में आता है। मतलब इसी इस इंसर्ट पॉइंट से आप क्या कर सकते हैं, इस सिग्नल को, इस मिक्स, इस चैनल का सिग्नल को आप कोई भी आपका इफेक्ट्स प्रोसेसर में भी सेंड कर सकते हैं, फिर उसमें से सिग्नल प्रोसेस होके फिर वापस इसमें डाल के आप इस चैनल को रिवर्ब या डिले ऐड कर सकते हैं। ये था इनपुट बेसिक फीचर्स जो कि ये डायरेक्ट आउटपुट है, ये, ये आउटपुट फीचर्स है। और उसके बाद चलते हैं इसका जो इनपुट mixer के फ्रंट साइड में क्या-क्या फीचर्स है देखते हैं। इसका जो डिज़ाइन किया है उस, उसका नाम है ग्राहम बेथ, जो कि इसका आ, खुद का सिग्नेचर कर दिया है इसके ऊपर, जो कि ये जी बी फोर का जी बी सीरीज़ का डिज़ाइनर है, तो इसीलिए इसका उनका सिग्नेचर है। और इस साइड में आपको देखने को मिलता है एक लैम्प्स कनेक्ट करने के लिए। अगर इस कंसोल में आ, आ, जब प्रोग्राम चलाएंगे तब आपको अगर लाइट की ज़रूरत हो तो इस यहाँ पर आप एक्सएलआर एक, एक लाइट खरीद लीजिए मार्केट से, जिसमें से आप कनेक्ट करके इस कंसोल को आप लाइटिंग कर सकते हैं। उसके अभी चलते हैं चैनल वन को देखते हैं। चैनल वन को अगर आप सही से समझ जाते हो तो आप तो 24 या 32 या 40 कोई भी इनपुट, कोई भी चैनल का मोनो इनपुट चैनल mixer हो तो आपका कुछ दिक्कत नहीं होगा। तो जैसे कि मैंने पहले पहले ही बताया था, इस mixer में आपको हर चैनल के लिए इंडिविजुअल 48 वोल्ट पावर पर या फैंटम पावर देखने को मिलेगा। फैंटम पावर क्या होता है, जो कि बेसिकली कंडेंसर माइक्रोफोन है। माइक्रोफोन दो तरह का होता है, कंडेंसर और नॉर्मल माइक्रोफोन। मैं सिर्फ ऐसे वोल्टेज के डिफरेंस, वोल्टेज डिफरेंस के लिए बता रहा हूँ, कंडेंसर और नॉर्मल माइक्रोफोन। ऐसे तो ओमनी, बाई डायरेक्शनल, यूनिडायरेक्शनल सारे माइक्रोफोन का फीचर्स होता है। ये फैंटम पावर, पावर जो है, आ, जो 48 वोल्ट ऑन करने के बाद ही वो माइक्रोफोन सेंस करेगा और माइक्रोफोन एक्टिव होगा। और अगर इसको नहीं दबाया गया, 48 वोल्ट नहीं कनेक्ट करेंगे तो माइक्रोफोन सेंस नहीं करेगा और एक्टिव नहीं होगा। ऐसे तो नॉर्मल माइक्रोफोन बिना फैंटम पावर के भी चलता है। अगर आप मान लीजिए इस चैनल में 48 वोल्ट ऑन है और आपने लैपटॉप या मोबाइल कनेक्ट किया है तो वो प्रोडक्ट आपका मोबाइल या लैपटॉप डैमेज होगा। लेकिन आप अगर दूसरा माइक्रोफोन कनेक्ट करते हैं जिसका नॉर्मल माइक्रोफोन जिसमें 48 वोल्ट का ज़रूरत नहीं है, फिर भी आप 48 वोल्ट ऑन करते हैं तो उस माइक्रोफोन में कुछ प्रॉब्लम नहीं होगा। ये सिर्फ माइक्रोफोन के लिए ही है। अगर दूसरा कुछ एक्टिव इंस्ट्रूमेंट जैसे मोबाइल या लैपटॉप कनेक्ट करते हैं तो वो डैमेज होगा। उसके नीचे है फेज़ रिवर्स। फेज़ रिवर्स का बेसिकली काम है आपका जो पोलैरिटी होता है उसको चेंज करता है, मतलब पॉजिटिव और नेगेटिव जो होता है माइक्रोफोन का, उस फेज़ को नेगेटिव को पॉजिटिव कर देता है, पॉजिटिव को नेगेटिव कर देता है। ये स्विच ऑन करने से होता है फेज़ रिवर्स। और उसके नीचे आपको देखने को मिलता है गेन सेक्शन, जो कि इस mixer में आपको आ, गेन है अप टू सिक्सटी डी तक गेन को आप इंक्रीज़ कर सकते हैं, जो कि माइक गेन के लिए दिया गया है। और सर माइक गेन और लाइन है माइनस ट्वेंटी डी से लेकर आप सिक्सटीन डी तक गेन को जो है इंक्रीज़ कर सकते हैं। और उसके नीचे है hundred hertz. Hundred hertz switch का काम है, आ, अगर आप आ, कोई भी लो फ्रीक्वेंसी को काट करना चाहते हैं, जैसे कि आपका अगर माइक्रोफोन पे बात करें तो बात करने टाइम जो सांस लेते हैं ना, उसका वॉल्यूम आवाज़ को कट करने के लिए भी हंड्रेड हर्ट्ज स्विच का यूज़ किया जाता है। और ज़्यादातर यूज़ देखा जाता है इसका, अगर कोई ड्रम के ड्रम के साथ कनेक्ट करेंगे, जो उसका किक होता है उसको उसका फ्रीक्वेंसी को कम करने के लिए, मतलब चैनल को पिक से ओवर पिक होने से आ, पहले इसको यूज़ किया जाता है, ताकि चैनल को चैनल में ओवर पिक ना आए। ओवर पिक आने से आपका क्या होगा, चैनल में डिस्टॉर्शन आएगा और चाहे इस पर्टिकुलर चैनल में ओवर पीक एलईडी ग्लो होगा, चैनल में डिस्टॉर्शन आएगा, ओवर गेन होगा, तो इसीलिए इसका इस स्विच को दिया गया है। और अभी चलते इसका जो ई क्यू सेक्शन है, जो कि पैरामीट्रिक ई क्यू है इस mixer में, सारे mixer में इनपुट सेक्शन में पैरामीट्रिक EQ होता है और आउटपुट में आपका ग्राफिक्स EQ होता है। तो पैरामीट्रिक EQ और ग्राफिक्स EQ में डिफरेंस यही है कि पैरामीट्रिक EQ जो होता है एक फ्रीक्वेंसी बैंड को लेकर होता है। मतलब मान लीजिए ये जो एच एफ सेक्शन है इसमें आपको ट्वेल्व हर्ट्ज से लेके twelve sorry twelve kilo hertz से लेके ट्वेंटी किलो हर्ट्ज तक का एच एफ फ्रीक्वेंसी इसके अंदर बैंड है। मतलब टोटल एक बैंड दे दिया गया है ट्वेल्व हर्ट्ज से लेके ट्वेंटी किलो हर्ट्ज तक। और ग्राफिक्स EQ जो है, मतलब अगर मान लीजिए ट्वेल्व हर्ट्ज होगा, ट्वेल्व किलो हर्ट्ज होगा, ट्वेल्व हर्ट्ज तो हम लोग सुन नहीं पाएंगे क्योंकि हम लोगों का सुनने का फ्रीक्वेंसी है ट्वेंटी हर्ट्ज से लेके ट्वेंटी किलो हर्ट्ज तक। तो क्या होता है, ग्राफिक्स EQ में होता है twelve kilo hertz, thirteen kilo hertz, ऐसे करके पर्टिकुलर एक एक फ्रीक्वेंसी को ग्राफिक्स इक्वलाइजर में दिया जाता है। और पैरामीट्रिक में होता है कि एक साथ एक बैंड को दे दिया जाता है। इसीलिए यही है ग्राफिक्स और पैरामीट्रिक का अंतर। तो इस mixer में आपको एच एफ, हाई मिड और लो मिड और एल एफ कंट्रोल देखने को मिलता है, जो कि फोर बैंड पैरामीट्रिक EQ इसमें यूज़ किया गया है। तो एच एफ का जो काम है पहले ही बता दिया हूँ मैंने कि ये ट्वेल्व किलो हर्ट्ज से लेके ट्वेंटी किलो हर्ट्ज तक प्लस माइनस फिफ्टीन डी बी काट और बूस्ट करता है, जिसका एच एफ का काम है, एच एफ जो कंट्रोल दिया गया। उसके बाद हाई मिड जो है उसका भी काम, जो हाई मिड सेक्शन है दो कंट्रोल है वो basically plus minus fifteen D B cut and boost करता है, जिसका फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स है फाइव हंड्रेड फिफ्टी हर्ट्ज से लेके फाइव फाइव जीरो हर्ट्ज से लेके one thirty sorry thirteen kilo hertz तक इसका फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स है, जो कि five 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 zero hertz से लेके वन थ्री किलो हर्ट्ज तक इसका प्लस फिफ्टीन डी बी और माइनस फिफ्टीन डी बी काट और बूस्ट करता है। उसके बाद है लो मिड, जो कि है आपका एट्टी हर्ट्ज से लेके वन पॉइंट नाइन किलो हर्ट्ज तक का फ्रीक्वेंसी को fifteen D B plus and fifteen D B minus काट और बूस्ट करता है। उसके बाद जो है एल एफ सेक्शन, जो एल एफ और एच एफ के बीच में जो इसका फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स है सिक्सटी हर्ट्ज से लेके ट्वेल्व किलो हर्ट्ज तक plus minus fifteen D B cut and boost करता है L F and H F। मतलब कि इसका जो पैरामीट्रिक EQ है वो बेसिकली काम करता है सिक्सटीन सॉरी सिक्सटी हर्ट्ज से लेके ट्वेल्व किलो हर्ट्ज तक का फ्रीक्वेंसी तक ये काम करेगा। तो ये था बेसिकली इसका इनपुट फीचर्स और इनपुट पैरामीट्रिक EQ, गेन, ये सारे फीचर्स। उसके नीचे है आपको एक पर्टिकुलर EQ स्विच देखने को मिलता है। EQ मतलब इक्वलाइजिंग, इक्वलाइजिंग, जो कि इस चैनल में अगर आ, कोई भी इस पर्टिकुलर चैनल में आप EQ जो पैरामीट्रिक EQ दिया गया है आप उसको यूज़ करना चाहते हैं या बाईपास करना चाहते हैं, अगर इस स्विच को प्रेस कर देंगे तो EQ जो है बाईपास हो जाएगा। अगर इसको ऑन करके रखेंगे तो इस चैनल का EQ काम करेगा। उसके नीचे जैसे मैंने पहले ही बताया था इसमें आपको छः ऑक्सिलरी देखने को मिलता है, आ, ये एक दो तीन चार पाँच छः। आप चाहे तो एक दो पहले से ही प्री है, जैसे कि लिखा हुआ है प्री, आप आ, थ्री और फोर को एज ए प्री और पोस्ट आप यूज़ कर सकते हैं और फाइव और सिक्स जो है पोस्ट पहले से ही डिसाइडेड है, ठीक है। तो उसके नीचे जो है पैन कंट्रोल देखने को मिलता है, जो कि पैनोरामिक कंट्रोल बोला जाता है, क्योंकि इस ये एक मोनो चैनल है, इसमें स्टीरियो इफेक्ट लाने के लिए पैन को दिया गया है। और पैन का बहुत सारा काम है, जैसे कि आप मान लीजिए आप आ, किसी ड्रामारिस्ट को बैलेंस कर रहे हैं, तो अगर ड्रामर ड्रामारिस्ट को बैलेंस करने के आपको ड्रम किट लगता है, जो कि बेसिकली ड्रामर लेफ्ट से राइट तक शिफ्ट करता है, उसका ड्रम जो होता है, तो उसको बैलेंस का अगर मान लीजिए किसी लेफ्ट ड्रम को थोड़ा लेफ्ट, उसके बाद थोड़ा राइट, ऐसे करके सेंटर से आप फिर से राइट करेंगे तो इसमें ऑडियो क्वालिटी आपका बेटर होगा। तो इस इस इसके लिए भी आप पैन यूज़ कर सकते हैं, नहीं तो स्टीरियो इफेक्ट लाने के लिए या फिर आप दूसरा कुछ भी यूज़ करते हैं कर सकते हैं पैन का। पैन का बेसिकली काम है पैनोरामिक कंट्रोल, जो कि लेफ्ट और राइट को बैलेंस करता है। यही बात है। अब इस फीचर्स को कहाँ यूज़ करना है ये आप खुद जानते हैं। और जो है अभी चलते हैं आउटपुट इनपुट चैनल का ही फीचर्स और जो है बताते हैं। इस mixer में आपको हर चैनल में म्यूट स्विच देखने को मिलता है, इंडिविजुअल म्यूट स्विच, जिसमें से आप दे दिया गया इंडिविजुअल अगर स्विच ऑन होगा तो म्यूट एलईडी ग्लो होगा। जैसे कि आप देख पा रहे हैं सेट अनम्यूट कर दिया है, अभी म्यूट होगा तो चैनल जो है कम्प्लीटली बंद हो जाएगा। लेकिन आपको पीएफएल में मतलब पीएफएल अगर प्रेस करेंगे तो आपको इसका आउटपुट हेडफोन में सुनाई देगा। तो ये भी हो गया, हर चैनल में आप ऐसे ही आपको म्यूट स्विच देखने को मिलता है, इंडिविजुअल म्यूट स्विच। उसके नीचे है group selector switch, out sorry output selector switch, मतलब इस चैनल का आउटपुट आप कौन सा, सॉरी इस चैनल का पर्टिकुलर चैनल का आउटपुट आप कहाँ लेना चाहते हैं, ग्रुप वन टू, ग्रुप थ्री फोर या मिक्स में, समझ रहे हैं। तो इसके लिए आपको ये सिलेक्ट करना होगा। अगर आप मान लीजिए चैनल वन का आउटपुट ग्रुप थ्री फोर में लेना चाहते हैं, मिक्स में भी लेना नहीं, नहीं लेना है और वन टू में भी, भी नहीं लेना है, तो आपको जो है थ्री फोर स्विच का प्रेस करना है। ऐसे ही आप चाहे तो इस चैनल का आउटपुट कहाँ भी कहीं भी ले सकते हैं। उसके बाद इस चैनल के लिए पर्टिकुलर चैनल के लिए आपको पीक एलईडी देखने को मिलता है, जो कि पिक का मतलब होता है ओवर गेन, मतलब अगर सिग्नल जो है गेन ज़्यादा होगा तो ये पीक एलईडी ग्लो होगा। तो इससे आपको क्या समझ में आएगा कि जो चैनल से है इसी पर्टिकुलर चैनल में अगर पिक मार रहा है तो इस चैनल से डिस्टॉर्शन लेवल ज़्यादा होगा। पिक जितना पिक एलईडी ग्लो करेगा उतना ही डिस्टॉर्शन आउटपुट में आपको सुनने को मिलेगा। उसके नीचे है तो कोशिश कीजिए जो गेन सेक्शन है उसको पिक से पहले तक ही बैलेंस कीजिए। मतलब अगर बैलेंस करना है तो आपको फेडर को करना है जीरो डी बी, ई को करना है पहले सेंटर और फेडर को जीरो डी बी, गेन स्ट्रक्चर को आपको जीरो कर देना है, मतलब ये जो गेन स्ट्रक्चर है उसको फाइव में रखना है। उसके बाद आपको धीरे धीरे गेन इंक्रीज़ करना है। और आ, अगर मान लीजिए इस चैनल में आपको तबला दिए हैं, तबला का बायां दिए है, तो उसको उसमें क्या होता है लेफ्ट लो फ्रीक्वेंसी ज़्यादा हो तो आपको लो फ्रीक्वेंसी एडजस्ट करना है और जो हाई और सेक्शन है और लो हाई मिड सेक्शन है उसको बैलेंस करना है। तो उस हिसाब से फ्लैट तो EQ आपको नहीं नहीं रखना है, तो कि फ्लैट रखेंगे तो उसका क्वालिटी अलग से ही आपको सुनने को मिलेगा। तो बेसिकली गेन स्ट्रक्चर क्या करना है, आपको माइक्रोफोन के हिसाब से एडजस्ट करना है और जो है फेडर तो आपको जीरो डी में ही सेट करना है।
तो ठीक है, उसके नीचे आपको सिग्नल एलईडी, अगर इस चैनल में सिग्नल प्रेजेंट होगा तो ये सिग्नल एलईडी जो ग्रीन कलर का है एक ग्लो करेगा। जब जब सिग्नल प्रेजेंट होगा तभी ये ग्लो करेगा, अगर सिग्नल प्रेजेंट नहीं होगा तो ये एलईडी ग्लो नहीं करेगा। उसके बाद है आपको हर चैनल के में पीएफएल स्विच, जो कि प्री फेडरलिसन होता है। मतलब अगर मान लीजिए इस चैनल में आपका बैलेंस कैसा है सुनने के लिए आपको पीएफएल स्विच प्रेस करना होगा और जो है हेडफोन आपको आउटपुट सुनना होगा, तभी आप इसका जो EQ तक का जो बैलेंस है आपको हेडफोन में सुनाई देगा। इससे क्या होगा, आपको बैलेंस करने में बहुत आसानी होगा, क्योंकि आप मान लीजिए आप अगर एफ ओ एच मतलब फ्रंट ऑफ हाउस से अगर सुनते हैं तो आपका तो उतना क्वालिटी आपको कुछ कुछ फ्रीक्वेंसी जो है आपको मिस कर जाएगा, मतलब आपका कान जो है नहीं ले पाएगा। अगर आप हेडफोन में सुनते हैं ना तो उसमें एडजस्ट भी बहुत बढ़िया होगा और क्वालिटी भी आप बहुत अच्छा प्रोवाइड कर पाएंगे, क्योंकि जीबी का प्री एम technology जो है बहुत वैल्यू देता है आ, हर एक माइक इनपुट को। इस mixer को लाइव सेक्शन के लिए ऐसे ही डिज़ाइन किया गया क्योंकि इसमें जो है बहुत क्वालिटी आउटपुट देखने को मिलता है, इसलिए इस mixer का बहुत ज़्यादा डिमांड है और रिकमेंडेशन भी बहुत होता है। और इसमें आप इस mixer को, ये बेसिकली पूरा कंप्लीट एनालॉग मिक्सिंग कंसोल है, जो कि soundcraft का देखा जाए तो अब तक का एम एच टू के बाद आता है ये मिक्सिंग कंसोल, जो कि एनालॉग सीरीज़ के अंदर आता है। तो इसका रिकमेंडेशन भी बहुत होता है और इसका प्राइस भी ज़्यादा नहीं है। इस mixer का प्राइस देखा जाए तो एक से एक लाख पंद्रह से एक लाख तीस के अंदर इसका प्राइस सेगमेंट है। और यही था इसका बेसिक फीचर्स। और हाँ, इसके अंदर आपको hundred M M with cover fader देखने को मिलता है। तो बेसिकली इसका फेडर मैंने आज तक ख़राब उतना नहीं देखे। इसका फेडर आप कम जितना भी कर ले यूज़ तो आठ से दस साल तक चल ही जाता है। तो इसमें फेडर में उतना दिक्कत अभी तक मुझे नहीं मिला। तो ये था बेसिक एक चैनल का इनपुट फीचर्स। और अभी चलते हैं इसका जो वारंटी टर्म्स एंड कंडीशन है क्या होता है। इसका वारंटी टर्म्स एंड कंडीशन ये है कि आप डेट ऑफ परचेस को आप परचेस से आपको इस mixer के लिए तीन साल का वारंटी आपको आ, मिलता है। अगर आप कस्टमर मिसयूज मतलब अगर आप सेट खरीदते हैं और उसके साथ कुछ मिस मिस यूज करते हैं और कुछ डिफेक्ट आता है तब अब ये वारंटी टर्म्स एंड कंडीशन के बाहर जाएगा, नहीं तो ये आपका ज़्यादातर टर्म्स एंड कंडीशन के अंदर ही होता है। और ये था बेसिक फीचर्स। और अभी जो है आउटपुट फीचर्स के बारे में नेक्स्ट वीडियो में बहुत जल्दी बताऊंगा। तो और कुछ क्वेरीज था कि अर्थिंग कैसे कनेक्ट करते हैं सेट के साथ, इस सब के बारे में मैं इसी वीडियो में कवर करते रहूँ। mixer में एस एम पी एस होने के कारण इस mixer को आपको ग्राउंड देना बहुत ज़रूरी है। अगर मान लीजिए इसमें जो है आ, इसका मेन इनपुट वाटेज जो है हंड्रेड वाट है और दो सौ चालीस वोल्ट तक आप इसमें ऐसे ही इनपुट कर सकते हैं। इंडियन स्टैंडर्ड के हिसाब से दो सौ बीस से दो सौ तीस के अंदर ही इसका वोल्टेज जो है रखिए। बहुत सारे क्वेश्चन आता है कि यूपीएस यूज़ करना चाहिए या नहीं। यूपीएस देखिए, यूपीएस जो होता है वोल्टेज, अगर आपका लोड शेडिंग होता है तो बैकअप देने के लिए यूपीएस यूज़ किया जाता था पहले दिनों में। अभी जो है, अभी जो यूपीएस आ रहा है मार्केट में वो बेसिकली स्टेबल आउटपुट दे, स्टेबल आउटपुट भी आपको प्रोवाइड करता है। तो बेस्ट होगा कि आप बेस्ट स्टेबल आउटपुट वाला ही कोई यूपीएस यूज़ कीजिए इस सेट के साथ। और हाँ, और इसमें आपको आ, अर्थिंग देना क्यों ज़रूरी है कि अगर अर्थिंग नहीं देंगे ना तो एस एम पी एस का वर्ल्ड वाइज एक रूल्स है, अगर एस एम पी एस में ना लीकेज वोल्टेज होता है 110 वोल्ट ए सी, तो अगर मान लीजिए आपका दस इस सेट में, पर्टिकुलर सेट में आप अर्थिंग कनेक्ट नहीं किए, मतलब इसका जो लीकेज वोल्टेज है वो इसमें इसका बॉडी में ही रहता है, क्योंकि इसका बॉडी के साथ इसका अगर ये वाला पिन देखेंगे ना कंटिन्यूटी, तो ये जीरो दिखाएगा। तो इसमें क्या होता है, अगर आप लैम्प टेस्ट करेंगे ना तो इसमें अगर टेस्टर जो होता है उसको भी टेस्ट करेंगे ना तो इसका बॉडी में अगर लगाएंगे विदाउट अर्थिंग में, इसका बॉडी में आपको टेस्टिंग लैम्प जो होता है वो शो करेगा, तो मतलब वो लाइट जलेगा। तो इससे क्या होता है, इसका जो 110 वोल्ट एसी होता है उसको ग्राउंड करना ही होता है। कोई भी एस एम पी एस, सिर्फ जीबी या soundcraft या दूसरा कोई प्रोडक्ट नहीं, कोई भी एस एम पी एस का प्रोडक्ट आप देखेंगे तो उसका जो लीकेज वोल्टेज होता है वो 110 वोल्ट होता है। तो उसको क्या करना होता है, उसको आपको ग्राउंड करना होता है, तभी जो है ये एस एम पी एस ठीक से काम करेगा। अगर आप ग्राउंड नहीं करेंगे ना तो इसमें दिक्कत ये आएगा, क्योंकि अगर इस mixer से आप दूसरा किसी mixer को आउटपुट या इनपुट देते हैं ना तो उसमें क्या होता है, इसका जो 110 वोल्ट है जो कि बॉडी में कनेक्टेड है, अगर आप बैलेंस आउटपुट देखेंगे, बैलेंस आउटपुट का एक नंबर पिन क्या होता है आपको मालूम है? इसका एक नंबर पिन होता है बॉडी ग्राउंड। अगर मान लीजिए इस mixer को अगर आप आ, किसी एक्सएलआर इनपुट से दूसरे mixer के साथ कनेक्ट करते हैं जिसमें कि बैलेंस आउटपुट ही लग रहा है, तो क्या होगा, इसका जो बॉडी है इसमें 110 वोल्ट है, अब दूसरा mixer में लगाएंगे तो उसका अगर ग्राउंड और इसका ग्राउंड मिक्स करता है तो क्या होगा, उस mixer में प्रॉब्लम होगा, नहीं तो इस mixer में दिक्कत होगा। ज़्यादातर उस mixer में प्रॉब्लम होता है क्योंकि इस mixer में तो पहले से ये रेडी है कि दूसरे को ख़राब करने के लिए। तो ये था ग्राउंड का बेसिक फीचर्स। आप चाहे तो किसी आ, सबसे ज़्यादा अच्छा होगा आपके, आप जिस सेटअप में काम कर रहे हैं उस सेटअप को टोटली ग्राउंड कर दीजिए, और नहीं तो जो इसका पावर प्लग है इसको बेसिकली इंडस्ट्रियल सॉकेट आप लोगों को प्रोवाइड किया जाता है कंपनी की तरफ से, क्योंकि ये प्रोफेशनल प्रोडक्ट होने के चलते इसके साथ ही इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट दिया जा सॉकेट दिया जाता है। बेसिकली इंडस्ट्रियल सॉकेट का जो फीमेल वर्जन होता है मैं इसी वीडियो में कवर करते रहा हूँ।
बेसिकली आप लोगों को सेट के साथ ऐसा ही कुछ पावर केबल दिया गया है जो जिसको आप कनेक्ट कर रहे हैं डायरेक्ट कोई भी एसी सॉकेट में। अगर आपको इसी कोई भी एसी सॉकेट में कनेक्ट करेंगे ना तो ये जो है फेज़ और न्यूट्रल कनेक्ट होगा। जैसे कि सॉरी ये राइट साइड का फेज़ और ये न्यूट्रल कनेक्ट होता है और जो ग्राउंड है वो कनेक्ट नहीं होता। अगर आप ऐसे ही कोई इंडस्ट्रियल सॉकेट खरीदेंगे ना तो इसमें क्या होता है, ये देखिए, ये जो ग्राउंड पिन है, ये ग्राउंड है, ये एकदम अटक जाएगा। इससे क्या होता है, ये फेज़ और न्यूट्रल लग गया और ये ग्राउंड अटक कनेक्ट हो गया। पीछे भी देखिए सेम कनेक्शन है। बेसिकली कंपनी ने इसको बनाया है इस सॉकेट के साथ कनेक्ट करने के लिए, लेकिन इंडिया में क्या होता है, आ, इंडिया में तो ये सिर्फ नॉर्मल फाइव पिन या फिफ्टीन एम्पेयर के सॉकेट के साथ ही कनेक्ट कर देते हैं, जिससे कि इस सेट में अर्थिंग नहीं मिलता है। तो अर्थिंग ना मिलने के चलते इसके में बहुत सारा दिक्कत आता है, जो कि आप लोग सोचते हैं ये कंपनी का फॉल्ट है, लेकिन ये आपको आ, आपके लिए इन्फॉर्मेशन है कि आप इस सेट को प्रॉपर अर्थिंग से कनेक्ट कीजिए, तभी इसमें कुछ दिक्कत नहीं आएगा। और ये था अर्थिंग का बेसिक गाइडेंस। तो और अर्थिंग में से मेजर करते हैं ये भी अगर आप जानना चाहते हो तो मुझे कमेंट करके बताना, मैं उसके बारे में भी आप लोगों को अपडेट दे दूँगा।
और एक अनाउंसमेंट है जो कि मेरा इस चैनल को ग्रो होने के पीछे आप लोगों का तो बहुत ज़्यादा योगदान है, लेकिन और दो चैनल है जिसने जिन लोगों ने मुझे बहुत ज़्यादा सपोर्ट किया इस चैनल को ग्रो करने के लिए, क्योंकि बहुत ज़्यादा जब चैनल बीच में जब ग्रो कर रहा था तब बहुत ज़्यादा ऑफिशियल प्रॉब्लम आ रहा था, तो उस टाइम मैंने आप आप लोगों ने जितना सपोर्ट दिया, तो उन दोनों चैनल या दोनों मेरे बहुत क्लोज़ है, मेरे बहुत क्लोज़ है, तो उन दोनों ने भी बहुत सपोर्ट किया मुझे। तो उन दोनों चैनल का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, तो प्लीज़ उन दोनों चैनल को जब आप लोग प्लीज़ थोड़ा सपोर्ट कर दीजिए।
तो, तो ये था basic features about Soundcraft G B two. और हम सोच रहे इस mixer का review हम बंगला में भी करेंगे, तो आप लोग इसके बारे में कुछ राय दीजिए कि इसको करना चाहिए या नहीं, क्योंकि बहुत सारे कमेंट आ रहा है कि इसको बंगला में इस वीडियो को बनाओ, तो अगर बनाते हैं तो आप लोगों को कुछ दिक्कत होता है या नहीं, इसके बारे में मुझे अपडेट देना। और आज के लिए बस इतना ही, thank you, thanks a lot. आप लोग इतना सपोर्ट दे रहे हैं, बस आप लोग ऐसे ही सपोर्ट बनाइए रहे बना के रखिए। तो आज के लिए बस इतना ही, thank you, thanks a lot.